इस वीडियो में मैं आपको बताने वालाँ फ्रेंड्स की आप दोस्तों रियल मी के मुबाइल फोन में आप दोस्तों एप टाइमर को आप डिलीट कैसे कर सकते हैं या फिर दोस्तों एप से जो है आप दोस्तों टाइमर को कैसे हटा सकते हैं देखिए दोस्तों टाइमर सेट करने से क्या होता है कि आपने दोस्तो जिस लाप पर जितने देर का timer set किया हुआ होता है तो दोस्तो जब आप एक दिन में उतना time तक दोस्तो यूज कर लेते हैं तो फिर आपका वो app दोस्तो जे इस तरीके से disabled हो जाता है जैसे आप दिख सकते हैं मेरा YouTube अप जो तो यहां पर हो चुका है digital क्योंकि दोस्तो मैंने ऐप timer में set किया गया time जतना हम आज अपने youtube app को यूज़ कर चुके हैं तो दोस्तो अब अगर आप दोस्तो इस app से timer को हटाना चाहते हैं या delete करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे चलिए दोस्तों मैं आपको देता हूं बता तो इसके दोस्तों दो तरीके हैं आप चाहें तो दोनों तरीकों से कर सकते हैं सबसे पहले तरीके में आपको जाना है अपने रियल मीमॉयल फोन की सेटिंग में सेटिंग में जाकर नीचा आना है और नीचा आने अब दोस्तो आपने जिस एप पर टाइमर दोस्तो लगा रखा होगा तो दोस्तो उस एप के साइड में जो है आपको दोस्तो वो टाइम में देखने को मिल जाएगा जितने टाइम का आपने टाइमर सेट कर रखा होगा जैसे दोस्तो मैं जो अपने यूटिब एप में दोस्तो 35 minutes का timer सेट किया था तो दोस्तो आप जो है यहाँ पर देख सकते हैं कि 35 minutes कर रहा है अब दोस्तो दोस्तो दिखी अगर timer घटाना इससे पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ option मिल जाता है delete timer का तो आपको क्या करना है एक को यहां डिली टाइमर पर पर कलिक कर देना उसके बाद से टाइमर हट जाएगा करेंगा और फिर आप गोडशन zal जीतना चाहें तो उस आप को आप यूज पर सकते हैं इस तरीके साथ ऑ wolves टाइमर कर सकते हैं यह अरतुं सब्सक्राइब जरूर करेगा